जय हिंद मेरे प्यारे बच्चों, मैंने आपको कल बोला था कि मैं राउंड थ्री की आपकी जो कट ऑफ है उसका सेशन जरूर लेके आऊंगा आपके लिए, और वो आ चुका है। तो राउंड थ्री की कट ऑफ जो गई है उसके लिए थोड़ा सा मैं ओवरऑल आपके लिए देता हूं कि कुछ स्कूल ऐसे हैं जिसमें राउंड थ्री की कट ऑफ बाकी में जनरल की भी ढाई सौ से नीचे आ चुकी है। अभी भी सेंट्रल स्कूल बहुत सारे ऐसे हैं जहां राउंड थ्री की कट ऑफ अभी भी अच्छी खासी हाई मार्क्स है। इसीलिए मैं आपसे बोल रहा था कि मार्क्स अगर आपके कम हैं तो आप सेंट्रल स्कूल का कोई भी स्कूल चूज ना करें, वहां की कट ऑफ अभी भी ज्यादा है। दूसरी एक बात जो मैं आपको फर्स्ट राउंड से बता रहा था वो मुझे राउंड थ्री में देखने को मिल गया। बहुत सारे स्कूल्स राउंड थ्री में ऐसे हैं जिसमें एक पर्टिकुलर कैटेगरी का कोई एडमिशन नहीं हुआ है, क्योंकि उसकी जो पर्टिकुलर कैटेगरी की होम स्टेट या अदर स्टेट की सीट थी वो भैया भर चुकी थी किसी एक स्टेट के लिए। तो अब जो राउंड फोर्थ आने वाला है, राउंड फोर्थ में जिन बच, राउंड थ्री में जिन बच्चों को स्कूल मिल चुका है उनका मनचाहा आप एक्सेप्ट कर लीजिए, ठीक है। आप सभी के लिए बहुत सारा DREAMERS की तरफ से सभी के लिए कॉन्ग्रेचुलेशन। और जिनको मनचाहा Sainik School नहीं मिला है, जिन उम्मीद में है कि भैया हम रिकंसीडर करेंगे, तो रिकंसीडर फोर्थ राउंड में तो और ध्यान से करना है, क्योंकि फर्स्ट के बाद तो सेकंड राउंड था, थर्ड था, फोर्थ वाले राउंड में, क्योंकि थर्ड राउंड के बाद में अब स्कूल से ऐसे आने लग जाएंगे जहां सीटें फिल होती चली जाएंगी। मुझे एक पेरेंट्स का, एक नहीं दो, एक पेरेंट्स की बात हुई थी कॉल पे, एक का मुझे मैंने कमेंट में रिप्लाई किया था, ऐसा मुझे जवाब आया कि सर हमने राउंड थ्री अप्लाई किया था लेकिन हमारा राउंड टू का रिजल्ट आ रहा है। तो देखो आप उसमें यहां से अभी कुछ नहीं कर सकते, या तो पहले वेबसाइट पर मेल दी हुई है नीचे लास्ट में आप उन पर मेल डाल दीजिए कि भैया हमारा राउंड थ्री का जो रिजल्ट है वो क्यों नहीं आ रहा है, या फिर बात यह है आप वहां से एग्जिट हो चुके हैं, आपने राउंड टू में कोई कुछ कोई भी एक्शन लिया ही नहीं होगा और आप वहां से शायद एग्जिट हो चुके होंगे, ये भी कोई एक रीजन हो सकता है। हालांकि मैंने मेल किया है, अगर मेरी मेल का रिप्लाई आ गया जो भी है तो मैं जरूर उस पर एक वीडियो लेके आऊंगा। राउंड थ्री की कट ऑफ है, अभी मैं सिक्स्थ की बात करता हूं, फिर मैं नाइन्थ की बात करूंगा, ठीक है, दोनों की बात करूंगा। राउंड थ्री की कट ऑफ जितने भी 33 गवर्नमेंट Sainik School हैं वो सभी गवर्नमेंट Sainik स्कूल्स की कट ऑफ यहां पर लगी हुई है। मैं वन बाई आपको दिखाता चला जाऊंगा। आपको क्या करना है, जैसे जैसे मैं पेजेस को चेंज करूंगा आपको वहां एक सेकंड के लिए वीडियो को पॉज करना है और अपनी कैटेगरी की होम स्टेट और अदर स्टेट की सीट्स को जितनी भी कट ऑफ है उसको नोट करना है एक पेपर में। एक पेपर लो, लेफ्ट में वहां 33 सैनिक स्कूल्स का नाम लिखो, अपनी कैटेगरी की लिखना सिर्फ, बाकी सभी कैटेगरी की मत लिखना, अपनी कैटेगरी की कट ऑफ लिखना, एक तरफ होम स्टेट और एक तरफ अदर स्टेट, ठीक है। अब देखो यहां बात कर लेते हैं Sainik School नगरोटा, ये होम स्टेट डिफेंस की गर्ल्स का कोई एडमिशन नहीं है क्योंकि जो सीट थी वो भर चुकी थी पहले ही, मैं बोल रहा था ना, जो सीट थी वो पहले ही भर चुकी थी। होम स्टेट डिफेंस 243 है, ठीक है, और जनरल की 252 कट ऑफ गई है। और आप ओबीसी की बात करें तो यहाँ ओबीसी नहीं, एसटी और एससी है 218 और 235। अब जो कट ऑफ है राउंड फोर में, अब देखो जनरल में राउंड थ्री में Cut Off 252 है। जाहिर सी बात है जो राउंड फोर होगा उसमें 250 से नीचे आएगी। और यहाँ पे डिफेंस की Cut Off भी 240 से देखो नीचे आ जाएगी लगभग। ऑल इंडिया रैंक कितनी थी भाई की? 8730 थी। कुछ पेरेंट्स का ये कॉल आ रहा है कि सर हमारी रैंक तो साढ़े चार हजार है, सीटें तीन हजार है, हमारा सिलेक्शन नहीं होगा। यहां देखो 8730 है। आपका एडमिशन होगा या नहीं होगा ये इस बात पर भी डिपेंड करता है कि आपने सैनिक स्कूल्स की प्रायोरिटी की जो लिस्ट है 10 सैनिक स्कूल्स की वो कैसे चूज की है। इसीलिए मैं आपसे बोलता हूं आप जो भी sainik school चूज करें आप डेटा चेक करके ही चूज करें। ये डिफेंस की Cut Off है, ये sainik school नगरोटा के अदर स्टेट की Cut Off है, उत्तर प्रदेश की जो अदर स्टेट बॉयज की Cut Off है वो 265 गई है। अभी मैं आपको वो डेटा भी दूंगा कि राउंड थर्ड के बाद में राउंड फोर में कितनी सीटें बची हुई हैं, कौन सी स्टेट से किस स्कूल में कितनी सीटें भर चुकी हैं, वो भी मैं डेटा आपको प्रोवाइड कराऊंगा। ठीक है, बिहार से बच्चे आए हैं 269 पर, तो उत्तर प्रदेश है, झारखंड है, राजस्थान है। आपको अपनी कैटेगरी की जो Cut Off लिखनी है, वीडियो को आप एक सेकंड पॉज करें, आप जो भी स्कूल है उस स्कूल का नाम लिखिए, होम स्टेट की Cut Off होम स्टेट में और अदर स्टेट की Cut Off अदर स्टेट में। Sainik School अंबिकापुर छत्तीसगढ़, ये आपका होम स्टेट की Cut Off है, ओबीसी की 227, ठीक है, एससी की 202 और जनरल की Cut Off 232। इस स्कूल की राउंड फोर में Cut Off लगभग लगभग 225 227 तक जाएगी बस राउंड फोर में। और राउंड फाइव हुआ अगर इस स्कूल में सीट बची तो और कम जाएगी। ठीक है, <clears throat> वहीं अगर अदर स्टेट की बात करूं छत्तीसगढ़ अंबिकापुर की, तो अदर स्टेट में एससी जो आंध्र प्रदेश से बच्चा आया है वो 238 है, मध्य प्रदेश से जो बच्चा आया है आपका जनरल का वो 264 है। अब Cut Off आपकी नीचे आती रहेगी, लेकिन डिपेंड करता है कि आपने वहां पे कौन से स्कूल की प्रायोरिटी को चूज किया है। पेपर में आप नोट करते रहिएगा, जैसे ही मैं वीडियो में स्कूल चेंज करूंगा आप स्कूल वीडियो को पॉज करो एक सेकंड के लिए और फटाफट से वहां Cut Off लिख लो। नेक्स्ट स्कूल कौन सा है? Sainik School सुजानपुर तीरा। मेरे एक बच्चे का एडमिशन भी हुआ था राउंड टू में। Sainik School सुजानपुर तीरा में ये होम स्टेट की Cut Off है, ठीक है, जनरल की Cut Off 250 आ गई, राउंड फोर में और नीचे जाएगी। और ये सुजानपुर तीरा की आपकी अदर स्टेट की Cut Off है, उत्तर प्रदेश जनरल की Cut Off कितनी गई थी भैया? 269, क्योंकि ये सेंट्रल स्टेट है, बच्चे बहुत ज्यादा हैं, बहुत ज्यादा बच्चों ने पेपर दिया तो वहां की Cut Off भी ज्यादा रह रही है। नेक्स्ट है आपका Sainik School कुंजपुरा। Sainik School कुंजपुरा में होम स्टेट डिफेंस की Cut Off बॉयज की 259, जनरल की Cut Off 260, एससी की Cut Off 227 और ओबीसी 254। ये ओबीसी कुंजपुरा में आपका 250 से नीचे आ जाएगा। नेक्स्ट ये यहां पे आप वीडियो को पॉज करना है, यहां Sainik School सुजानपुर तीरा है। आप जिस कैटेगरी के हैं, अदर स्टेट में डिफेंस के हैं तो आप यहां एडमिशन नहीं हुआ है, ओबीसी के हैं तो आप ये मार्क्स लिखिए, एससी के हैं तो आप ये मार्क्स लिखिए, ठीक है। अगर आप उत्तराखंड से हैं एसटी कैटेगरी से तो आप ये मार्क्स लिखिए, क्लियर है। तो ये गर्ल्स की Cut Off है, तो आपको वीडियो को पॉज करना है और उसके साथ साथ अपनी कैटेगरी की Cut Off लिखना है। Sainik school Sambalpur Orissa, home state OBC cut off 210 और जनरल की Cut Off 216।
गर्ल्स की Cut Off 242, गर्ल्स की तो वैकेंसी कम है, तो Sainik School संबलपुर उड़ीसा में बॉयज की जनरल की Cut Off 216 है, ये फोर्थ राउंड में 209 या 210 तक पहुंच जाएगा, ठीक है, बाकी डिपेंड करते हैं। कट ऑफ रैंक देख रहे हो चौबीस हजार दो सौ चौरानवे, ठीक है, ये Sainik School संबलपुर उड़ीसा में अदर स्टेट की Cut Off है आपका, ये, ये है अदर स्टेट की Cut Off संबलपुर में ही, ठीक है। उत्तर प्रदेश से बच्चे आए हैं दो सौ अट्ठावन, ठीक है, एससी के हैं, ओबीसी के बच्चे हैं दो सौ छप्पन। तो यहाँ पे आपको वीडियो पॉज करना है और अपनी कैटेगरी की Cut Off लिखना है। आप जनरल के हैं तो आप जनरल की Cut Off लिखिए, आप ओबीसी हैं तो आप ओबीसी की Cut Off, डिफेंस के हैं तो डिफेंस के, और एससी के हैं तो एसटी के। क्लियर। नेक्स्ट है हमारा Sainik School संबलपुर उड़ीसा ही है, ठीक है। चलो Sainik school Kapurthala, Sainik school Kapurthala home state की Cut Off भैया इसने तो बाजी मार ली, ऐसे समझ लो क्लास सिक्स्थ में Sainik School कपूरथला की होम स्टेट की जनरल की बॉयज की Cut Off दो सौ दस जा रखी है, चौबीस हजार प्लस रैंक है भाई का एडमिशन हो रखा है, उसके बावजूद भी एससी ओबीसी डिफेंस, ठीक है। कपूरथला में ये अदर स्टेट की Cut Off है। उत्तर प्रदेश से जनरल बच्चे थे, हालांकि उनकी टू सेवेंटी टू थी, तो आप जिस कैटेगरी के हैं वो Cut Off लिखिएगा, ठीक। चलिए Sainik School कपूरथला। नेक्स्ट है आपका Sainik School भुवनेश्वर, जो कि आपका उड़ीसा में है। एक उड़ीसा का Sainik School पहले ही दे चुके हैं। ये आपकी होम स्टेट की Cut Off है, मैं आपको पहले ही बता चुका हूं। आपको वीडियो को पॉज करना है, आप होम स्टेट वाले हैं, Sainik School का नाम लिखिए, ठीक है, और उसके बाद अपनी कैटेगरी की होम स्टेट की Cut Off और अदर स्टेट की Cut Off आपको लिख लेना है। ये भुवनेश्वर की अदर स्टेट की Cut Off है। नेक्स्ट है आपका Sainik School तमिलनाडु, जो कि आपका अमरावती है, Sainik school Amravati, home state defence और ओबीसी। सर इसमें जनरल की Cut Off क्यों नहीं दिख रही? तो जनरल की Cut Off मेरे प्यारे बच्चों इसमें इसलिए नहीं दिख रही है क्योंकि शायद इस स्कूल में जनरल की जो सीट्स थी वो राउंड वन और राउंड टू में भर चुकी थी, इसलिए ये Sainik School अमरावती की राउंड थ्री की अदर स्टेट की Cut Off है, ठीक है। ये आपका Sainik School मणिपुर। अब आ जाते हैं सेंट्रल स्टेट में। मैं क्यों मना करता था कि अगर आप सेंट्रल स्टेट में अदर स्टेट चूज कर रहे हैं तो सेंट्रल स्टेट की अदर स्टेट कभी चूज मत करना। अगर आप होम स्टेट में हैं तो आपकी मजबूरी आप चूज करोगे, लेकिन Sainik School अदर स्टेट के लिए Sainik School के जो भी सेंट्रल स्टेट के हैं उनको चूज मत करना। मणिपुर जो कि उत्तर प्रदेश में है, सेंट्रल स्टेट्स में आता है, इसके होम स्टेट की Cut Off भी 266, 262 गई है और अदर स्टेट की Cut Off भी आपकी अच्छी गई है क्योंकि अदर स्टेट की Cut Off आपके बच्चे थे, ठीक है। जनरल की Cut Off बिहार से दो सौ टू सेवेंटी वन है, दो सौ इकहत्तर, ठीक है। उत्तराखंड से बच्चा आया डिफेंस कैटेगरी से 258। अब उत्तराखंड के बच्चे हैं, बाकी जो बच्चे हैं वो भी जा रहे हैं, ठीक है, क्योंकि मैंने बताया है कि अगर ये सेंट्रल स्टेट के स्कूल्स हैं और मैं आपको एडमिशन मिल रहा है तो आप घोड़ाखाल या किसी एक पर्टिकुलर स्कूल को मत देखो, आप उनमें एडमिशन ले लीजिए। Sainik School झांसी, ये होम स्टेट की कट ऑफ है Sainik School झांसी की, और ये है आपके Sainik School झांसी की अदर स्टेट की कट ऑफ, ठीक है। यहाँ झारखंड उत्तराखंड से बच्चा आया है, देखो जनरल का बच्चा था, 265 कट ऑफ गई है, ओबीसी में आपका 257 है, ठीक है। कहाँ की है? झांसी की है। क्लियर? चलो ये सारा डेटा पिछली बार मैंने सारा का सारा जो डेटा था वो आपको पीडीएफ में प्रोवाइड करा दिया था, लेकिन बहुत सारे पेरेंट्स की सर पीडीएफ नहीं मिल रही, ये नहीं हो रहा, वो नहीं हो रहा, कॉल भी आ रहे थे बहुत सारे लोगों के, तो मैं बता नहीं रहा हूं, वीडियो को पॉज करना है। Sainik School घोड़ाखाल की ये होम स्टेट की कट ऑफ है, डिफेंस ओबीसी एसटी जनरल, और ये है आपके घोड़ाखाल की अदर स्टेट की कट ऑफ। घोड़ाखाल में बहुत ज्यादा बच्चे जो अदर स्टेट से हैं, उत्तर प्रदेश से बच्चा आया, 282 कट ऑफ है भाई साहब, समझ रहे हो, 282 कट ऑफ है, टॉप टॉप 10 सैनिक स्कूल्स में है, ठीक है, और डिमांड में तो है, आपको पता है सबको घोड़ाखाल आना है। Sainik School चित्तौड़गढ़, ये आपके होम स्टेट की कट ऑफ है, डिफेंस की कट ऑफ 258 है आपका, ओबीसी की 263 है, ठीक है, जनरल की आपका 264 है, एससी की 217 है, और ये है आपका चित्तौड़गढ़ के अदर स्टेट की कट ऑफ, ठीक है। मैं इसको थोड़ा सा ऊपर कर दे रहा हूं, आप अगर Sainik School चित्तौड़गढ़ में जाना चाहते हैं तो एक सेकंड के लिए वीडियो पॉज करें और आप अपनी कैटेगरी की SC, defence, ST, OBC, general जो भी है उसकी कट ऑफ को आप वहां पे नोट कर सकते हैं। और नेक्स्ट है राजस्थान का दूसरा एक बढ़िया Sainik School, Sainik School झुंझुनू। ये Sainik School झुंझुनू की होम स्टेट की कट ऑफ है। यहाँ गर्ल्स में ओबीसी और एससी में एडमिशन हुए और बॉयज में पांचों के पांचों जो आपकी कैटेगरी है उन सभी में एडमिशन हुए हैं। ये Sainik School झुंझुनू की अदर स्टेट की कट ऑफ है, ठीक है ना। <clears throat> चलो अब आ जाते हैं चिंगचिप, ठीक है। Sainik School चिंगचिप में जो होम स्टेट में जनरल के बच्चा है, अदर स्टेट में Sainik School चिंगचिप जो कि आपका मिजोरम है, इसमें एक होम स्टेट के जनरल बच्चे का एडमिशन हुआ और Sainik School चिंगचिप में राउंड थ्री में जनरल की जो कट ऑफ हुई थी वो थी मार्क्स सिर्फ 90 मार्क्स थे और भाई की रैंक कितनी थी एक लाख पैंतीस हजार नौ सौ नौ होम स्टेट के लिए, ठीक है। और Sainik School चिंगचिप में वहीं अगर अदर स्टेट की बात करें तो अदर स्टेट में गर्ल्स और बॉयज का एडमिशन हुआ है। कुछ उत्तर प्रदेश जनरल से बच्चे गए हैं 260 मार्क्स, उत्तर प्रदेश ओबीसी से बच्चे गए हैं 254, राजस्थान ओबीसी बच्चे गए हैं 253, मध्य प्रदेश जनरल के बच्चे कितने 260 मेरिट गई है, ठीक है, और महाराष्ट्र एससी के बच्चे 227, तो झारखंड। तो इसीलिए मैं बोलता हूं कि आपको होम स्टेट में थोड़ा सा ज्यादा चांसेस मिलते हैं क्योंकि अदर स्टेट में तो आप सबके साथ लड़ रहे हैं, ठीक है। Sainik School कलीकरी, कालीकरी एक अच्छा Sainik School है, होम स्टेट की कट ऑफ भी इसकी अच्छी गई है, ठीक है, और अदर स्टेट की कट ऑफ भी बढ़िया गई है इसमें। हालांकि जनरल एससी एसटी सब पे एडमिशन हुआ है बट कट ऑफ अच्छी गई है Sainik School कलीकरी में।
नेक्स्ट आ जाते हैं sir Sainik school east Siang. Sainik school आपका ईस्ट सियांग है कौन सा? हाँ, Sainik School ईस्ट सियांग है, अरुणाचल प्रदेश है। Sainik School ईस्ट सियांग में अरुणाचल प्रदेश में एक होम स्टेट जनरल की बिटिया का एडमिशन हुआ है, जिसकी कट ऑफ थी 164 मार्क्स 300 में से, और उसकी रैंक्स थी पचपन हजार। और जनरल बॉयज का भी एक का एडमिशन हुआ है और उसकी कट ऑफ गई है 167 और उनकी रैंक थी 53,000। हालांकि ये ईस्ट सियांग की अदर स्टेट की कट ऑफ है। उत्तर प्रदेश से जनरल की कट ऑफ थी 260। अच्छा, यहां पे एक तुम्हें चीज यहां पे ध्यान रखना पड़ेगा, सेंट्रल स्टेट और नॉर्थ ईस्टर्न या साउथर्न स्टेट में क्या फर्क है। सेंट्रल स्टेट उत्तर प्रदेश का बच्चा अगर उत्तर प्रदेश में ही झांसी में जाना चाहता है तो राउंड थ्री के जनरल की झांसी की जो कट ऑफ थी जनरल की होम स्टेट की वो 262 थी। और वहीं पर अगर ईस्ट सियांग की बात करूं, अगर उत्तर प्रदेश का बच्चा ईस्ट सियांग आता है तो अदर स्टेट जनरल की कट ऑफ थी 260 मार्क्स और दो मार्क्स कम, ठीक है, तो इसका भी फर्क पड़ता है भाई। नेक्स्ट है Sainik School गोलपारा, ये भी आपका नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट है, असम में है। डिफेंस की कट ऑफ 169, ओबीसी के कट ऑफ 182, 160 और एससी 165 और जनरल है आपका 220। और ये है आपके गोलपारा की अदर स्टेट की कट ऑफ। उत्तर प्रदेश 262 है, मणिपुर 256 है, आंध्र प्रदेश 261 है। आपको क्या करना है, आप जिस भी कैटेगरी के हैं, आपको जिस 10 स्कूल्स में जाना चाहते हैं, आप उन 10 स्कूल्स की कट ऑफ वीडियो पॉज करके स्कूल का नाम, होम स्टेट कट ऑफ और अदर स्टेट, हाँ होम स्टेट कट ऑफ और अदर स्टेट कट ऑफ वो आप लिख सकते हैं। गर्ल्स का एडमिशन इसलिए नहीं है क्योंकि गर्ल्स की सीट पहले ही कम थी, तो जिनमें सीट बची हुई है उनमें एडमिशन दिख रहे हैं। देखो Sainik School नालंदा है बिहार का, उसमें एडमिशन दिख रहे हैं। Sainik School नालंदा तो अपनी कट ऑफ के लिए जाना जाता है। राउंड थ्री में भी जनरल की कट ऑफ 276, एसटी की कट ऑफ 246। नॉर्मल स्कूल में जहां 250 जनरल की कट ऑफ जा रही है, वहां Sainik School नालंदा में 246 एसटी की कट ऑफ है, इसलिए वो अपनी कट ऑफ के लिए जाना जाता है, सबसे ज्यादा कट ऑफ रहती है। ये नालंदा की अदर स्टेट की कट ऑफ है, ठीक है। और इसके बाद है Sainik School गोपालगंज, गोपालगंज भी कट ऑफ में किसी से पीछे नहीं है, 274, 269 आपकी बॉयज की है डिफेंस की, गर्ल्स की 274, गर्ल्स 276, ठीक है, ओबीसी 272, एसटी 257। गोपालगंज नालंदा से भी एक कदम आगे निकला। गोपालगंज होम स्टेट में एसटी की कट ऑफ 257, देख रहे हो। राउंड थ्री में नॉर्मल स्कूल के होम स्टेट की कट ऑफ नहीं है, जनरल की जितनी एसटी की है, ठीक है। नेक्स्ट ये है गोपालगंज के आपके अदर स्टेट की कट ऑफ। तो आप अगर बिहार में जाना चाहते हैं, आप अगर बिहार के आसपास वाले एरिया से हैं, तो आप यहाँ पे एक सेकंड के लिए पॉज करेंगे वीडियो, आप अपनी कैटेगरी ढूंढेंगे और उसके बाद आप इसमें Cut off को मार्क्स करेंगे। दिल्ली एनसीटी की कितनी Cut Off थी? 255 थी। नेक्स्ट है आपका Sainik School रीवा, बड़ा चर्चित स्कूल है, बहुत सारे बच्चों के मैसेजेस आए थे, बहुत सारे बच्चों के कॉल आए थे। रीवा में होम स्टेट की Cut Off ये गर्ल्स की है, यहाँ कैटेगरी लिखी हुई है और ये बॉयज की है, ठीक है। अच्छी खासी Cut Off गई है रीवा में। और ये है आपके रीवा की अदर स्टेट की Cut Off, मध्य प्रदेश रीवा। बहुत सारे बच्चे, क्योंकि मध्य प्रदेश है, महाराष्ट्र है, झारखंड, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, राजस्थान, और ये आपका हिमाचल प्रदेश हो गया, ठीक है, हरियाणा हो गया, पंजाब हो गया, ये सारे सेंट्रल स्टेट्स हैं, बिहार हो गया, ये सारे सेंट्रल स्टेट हैं। नेक्स्ट है आपका कोरुकोंडा, Sainik School कोरुकोंडा आंध्र प्रदेश में है। यहाँ डिफेंस में एक बिटिया का एडमिशन हुआ है गर्ल्स का, बाकी किसी कैटेगरी में नहीं हुआ है। जन ओबीसी में ना लड़का है ना लड़की है, कैसे जो सीट्स थी वो भर चुकी हैं। यहाँ जनरल के बॉयज की Cut Off 269 गई है, अच्छी खासी Cut Off है भैया। और ये है आपके Sainik School कोरुकोंडा की अदर स्टेट की Cut Off. आपको अगर Sainik School कोरुकोंडा भरना है राउंड फोर में तो आप Sainik School कोरुकोंडा लिखिए, आप अपनी कैटेगरी लिखिए, जो भी आपकी कैटेगरी है आप उस कैटेगरी की अदर स्टेट की Cut Off लिख लीजिए कि भैया ये है, ठीक है। इसको जरा लिखो तिलैया को। बाकी रही बात कि सर कितनी सीटें हैं और कितनी सीटें भर चुकी हैं, एक स्टेट से कितने बच्चे आएंगे, कितने पहुंच चुके हैं और कितनी सीटें बची हैं, वो डेटा भी मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा राउंड फोर के स्टार्ट होने से पांच छह दिन पहले, ठीक है। वो मेरी जिम्मेदारी है, आप परेशान ना हो। ये तिलैया के आपके अदर स्टेट की Cut Off है, Sainik School तिलैया जो कि आपका झारखंड में है, ठीक है। नेक्स्ट आ जाते हैं Sainik School बीजापुर। बीजापुर और कोडाकू दोनों अच्छे स्कूल्स हैं, ठीक है, टॉप टेन में भी आते हैं बीजापुर, ठीक है। अच्छी खासी गर्ल्स की और ये बॉयज की Cut Off है, वो डिफेंस है, अच्छी खासी Cut Off गई है, बढ़िया Cut Off गई है। जनरल की 263 है, एसटी की 236 है, डिफेंस की 250 है। और बीजापुर में बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो अदर स्टेट से बीजापुर जाते हैं। तो देखो उत्तर प्रदेश से जा गया है, तेलंगाना से है, महाराष्ट्र से है, बिहार से है, आंध्र प्रदेश से है। ये है Sainik School बीजापुर की अदर स्टेट की Cut Off, ठीक है। और कर्नाटक में ही दूसरा Sainik School है Sainik School कोडाकू, उसका भी रिकॉर्ड बहुत अच्छा है मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के डेटा के अकॉर्डिंग। तो आप Sainik School कोडाकू को भी अपनी लिस्ट में शामिल कर सकते हैं। ये Sainik School कोडाकू की होम स्टेट की Cut Off है। और इसके बाद मैं आपको लेके चलता हूं Sainik School कोडाकू की अदर स्टेट की Cut Off. उत्तर प्रदेश से एससी का बच्चा आया है 254 है, उत्तर प्रदेश से ओबीसी का बच्चा है 257 है। अच्छा सर, उत्तर प्रदेश से बच्चा कोडाकू क्यों फिल कर रहा है? उत्तर प्रदेश के जो तीनों Sainik School है वो सेंट्रल सैनिक स्कूल्स में आते हैं, ठीक है। उनकी होम स्टेट की Cut Off बहुत ज्यादा है इन स्कूल के अदर स्टेट की Cut Off से, तो इसलिए वो होम स्टेट ना चूज करके अदर स्टेट चूज कर लेते हैं बच्चे। Sainik School सतारा, Sainik school Satara defence में जो गर्ल्स की सीट थी वो भर चुकी थी, एससी में गर्ल्स की सीट भर चुकी थी, जनरल में गर्ल्स की सीट भर चुकी थी, ओबीसी और एसटी में एडमिशन हुआ है। और ये आपके बॉयज की कट ऑफ है, इधर आपकी कैटेगरी लिखी हुई है, उधर कट ऑफ लिखी हुई है, तो उसको आप नोट कर सकते हैं। और Sainik School सतारा में ये है आपका अदर स्टेट की कट ऑफ का डेटा। Sainik School सतारा महाराष्ट्र में है, अच्छा sainik school है। अगर आप बच्चे को भेजना चाहते हैं Sainik School सतारा में तो आप अपनी कैटेगरी के हिसाब से उत्तर प्रदेश, तेलंगाना, राजस्थान, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, आप अपनी कैटेगरी के हिसाब से यहाँ पे Sainik School को चूज कर सकते हैं, ठीक है ना, क्लियर। चलिए नेक्स्ट आ जाते हैं Sainik school Imphal. Sainik school Imphal, Sainik school East Siang, Sainik school Goalpara, Sainik school Chhingchhip, इन सबसे आगे चला गया। जहां इनकी कट ऑफ 190, 90 सिर्फ 167 थी, वहां होम स्टेट जनरल की कट ऑफ 257 है Sainik School इम्फाल की। और अदर स्टेट की कट ऑफ भी अच्छी खासी है, ये अदर स्टेट की कट ऑफ में भी पीछे नहीं है भैया, ठीक है। चलो नेक्स्ट है आपका Sainik School इम्फाल ही है, ठीक है, ये भी Sainik School इम्फाल की ही अदर स्टेट की कट ऑफ है। झारखंड से बच्चे हैं, मध्य प्रदेश से हैं, बिहार से हैं, उत्तर प्रदेश से हैं, उत्तराखंड से हैं, तेलंगाना से हैं, ये भी इम्फाल की ही कट ऑफ है। चलो नेक्स्ट है आपका Sainik School पुरुलिया, जो कि हमारे पास का Sainik School है, अच्छा Sainik School है, वेस्ट बंगाल में है। ये होम स्टेट की कट ऑफ है, ठीक है, बहुत ज्यादा नहीं है। जनरल की कट ऑफ अगर 242 से 42 आ चुकी है राउंड थर्ड में, तो राउंड फोर में ये कट ऑफ आपकी 230 से नीचे चली जाएगी, मतलब 240 से नीचे आ जाएगी 230 से। और ये है आपकी पुरुलिया की अदर स्टेट की कट ऑफ। अदर स्टेट की कट ऑफ अच्छी खासी है, ज्यादा है। अगर आप पुरुलिया जाना चाहते हैं तो वीडियो पॉज करिए, Sainik School पुरुलिया लिखना है और अदर स्टेट की अपनी कैटेगरी, आप डिफेंस के हैं तो डिफेंस की कट ऑफ, जनरल है तो जनरल कैटेगरी, ओबीसी है तो ओबीसी की कट ऑफ यहाँ पे लिख सकते हैं। चलिए केरला का Sainik school Kazhakkoottam, Sainik school Kazhakkoottam में दो बच्चों के एडमिशन कट ऑफ लगी है, एक ओबीसी की एक जनरल की। ओबीसी की होम स्टेट कट ऑफ 176, बस 45,000 रैंक है, और जनरल की है 196। और ये है आपका कजकोटम की अदर स्टेट की कट ऑफ। ये मैं सारी जो बातें कर रहा हूं वो सारी बातें मैं क्लास सिक्स्थ की कर रहा हूं, इसके बाद मैं क्लास नाइन्थ पर भी आऊंगा, ठीक है, नाइन्थ पर भी आऊंगा। ये Sainik School पुंगलवा है जो कि नागालैंड में है, इसमें राउंड थ्री में होम स्टेट में कोई एडमिशन नहीं हुआ, राउंड टू में कट ऑफ आई थी, क्यों? क्योंकि वहां इसके जो सीटें थी वो सीटें थी, लेकिन यहाँ पे राउंड थ्री में नहीं है। और ये Sainik School पुंगलवा की ही अदर स्टेट की कट ऑफ है। बहुत सारे बच्चे हैं, हर स्टेट से बच्चे हैं जो Sainik School पुंगलवा में जिनको जाना है। बाकी मैं बच्चों को बोलता हूं कि सारे Sainik School अच्छे हैं, उनका करिकुलम बहुत अच्छा है, आप जा सकते हैं। Sainik School बालाचड़ी गुजरात में है, होम स्टेट की कट ऑफ, ठीक है, गुजरात जनरल 251 है, ये होम स्टेट की कट ऑफ है गुजरात वालों के लिए। और Sainik School ये बालाचड़ी की अदर स्टेट की कट ऑफ है, जिन बच्चों को गुजरात में एडमिशन लेना है लेकिन वो किसी दूसरे स्टेट से हैं, तो आप अपनी कैटेगरी के हिसाब से एससी है तो एससी का, एसटी है तो एसटी, डिफेंस है तो डिफेंस, जनरल है तो जनरल, आप कट ऑफ वहां पे नोट कर सकते हैं। नेक्स्ट है आपका Sainik School रेवारी।
हरियाणा का एक और स्कूल, जो पहला स्कूल की बात हुई थी हरियाणा के आसपास वाले हैं, जो नगरोटा हो गया आपका, कपूरथला हो गया, कुंजपुरा हो गया, ठीक है, रेवाड़ी हो गया, बहुत ज़्यादा Cut Off नहीं गई है, अच्छी खासी Cut Off गई है, नॉर्मल Cut Off गई है। ये होम स्टेट की Cut Off है और ये है आपकी रेवाड़ी की अदर स्टेट की Cut Off है। उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, कर्नाटक, जम्मू कश्मीर, दिल्ली, बिहार और राजस्थान सबसे बच्चे आ रखे हैं। तो अगर आपको इसमें एडमिशन लेना है, वीडियो पॉज करके अपनी कैटेगरी की Cut Off आप नोट कर लीजिएगा, ताकि राउंड फोर में जब आप Sainik School चूज करेंगे तो वहां ये चीजें आपको मदद करेंगी, हेल्प करेंगी कि यार मेरे मार्क्स इतने कम हैं और इसमें इतनी ज्यादा सीट है तो मुझे क्या चूज करना चाहिए। ये आपका अमेठी की राउंड थर्ड की होम स्टेट की Cut Off है, देख रहे हो जनरल की 265, डिफेंस की 263, एसटी 189। उत्तर प्रदेश के जो सेंट्रल स्कूल्स हैं उनकी तो होम स्टेट की Cut Off इतनी ज्यादा है कि किसी और स्कूल्स की अदर स्टेट की नहीं। और अदर स्टेट की Cut Off इनकी सुन लो, 265, 258, 231, ये एसटी की Cut Off है, कहां से? महाराष्ट्र से, बिहार से 271। बिहार का जो बच्चा आया है बेचारा जनरल का, उसकी 271 पे लगी हुई है मेरिट, ठीक है। नेक्स्ट है आपका Sainik school Chandrapur. Sainik school Chandrapur Maharashtra में है, ठीक है, और अच्छा स्कूल है। होम स्टेट की Cut Off बहुत अच्छी लगी है, बहुत ज्यादा लगी है, बाकी स्कूल्स के कंपैरिजन में ज्यादा है। जनरल की 262 है बॉयज की, एससी गर्ल्स की Cut Off 263 है। गर्ल्स की कैटेगरी की यहाँ इसलिए सीट नहीं है क्योंकि वो सीटें भर चुकी हैं, इसलिए वहां पे सीट नहीं है। और ये है Sainik School चंद्रपुर की अदर स्टेट की Cut Off. ये क्लास सिक्स्थ के टोटल 33 सैनिक स्कूल्स की पूरी की पूरी Cut Off की वीडियो थी। आपको जो भी 10 Sainik School चूज करने हैं class Sainik school e counselling round four में, आप उन Sainik School की अपनी कैटेगरी की होम स्टेट और डिफेंस और अदर स्टेट की जो Cut Off है उसको जरूर नोट करिएगा। क्लास नाइन्थ की बात करूंगा मैं नेक्स्ट वीडियो में, और कितने कौन कौन से स्कूल में कितनी सीटें टोटल हैं, किस स्टेट से कितनी सीटें आएंगी, राउंड थर्ड तक कितनी सीटें भर चुकी हैं, राउंड फोर में कितनी सीटें बची हुई हैं, उन पर भी बहुत सारी बातें करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए आप ये सारा नोट करने वाला काम करो, और तब तक के लिए जय हिंद, thank you, take care.